तो हेलो डियर जूनियर्स, आज हम फिर आपके पास लेकर आए हैं एनसीईआरटी के chapter 1 यानी some basic concept of chemistry का problem 1.3 को, जो सवाल बहुत ही अच्छा है और कई सारे टर्म्स में पूछा जाता है। हालांकि ये सवाल जो है ऑर्गेनिक का है, लेकिन जो है ये सवाल मोल कंसेप्ट से रिलेटेड है, इसलिए इस चैप्टर में बैठा हुआ है, ठीक है ना। रिएक्शन है ऑर्गेनिक का और सवाल जो है वो मोल कंसेप्ट का है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है कि ये सवाल जो है law of conservation of mass पर आधारित है, जिसमें आप जानते हैं कि mass is neither be created nor be destroyed. Mass को हम लोग ना ही पैदा कर सकते हैं रिएक्शन के दौरान, ना ही उसको हम लोग नष्ट कर सकते हैं। जितना मास सिस्टम में है रिएक्शन के स्टार्टिंग में, उतना ही मास रिएक्शन के एंड में भी रहेगा। इस चीज को फॉलो करते हुए हम लोग चलते हैं केमिकल रिएक्शन की तरफ। मीथेन जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर, इसका कंबशन करने को बोल रहा है। मीथेन के कंबशन से कितना वाटर प्रोड्यूस होगा वो बतलाना है आपको। 16 ग्राम मीथेन हमने लिया है। तो किसी भी हाइड्रोकार्बन के कंबशन से दो चीज निकलता है प्यारे बच्चों, एक तो निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरा निकलता है वाटर वेपर। दोनों ही गैस के फॉर्म में निकलते हैं और साथ ही साथ कुछ यहाँ पर अलोंग विथ एनर्जी निकलती है। एनर्जी में यहाँ पर हीट एंड लाइट निकलती है, तो उसको तो लेना नहीं है यहाँ पर, ठीक है। ये यहाँ पर रिएक्शन इस तौर पर हम लोग मान के चलेंगे कि रिएक्शन दौरान ना ही मास लॉस हो रहा है, मास यहाँ पर ना ही गेन हो रहा है, ना ही लॉस हो रहा है, यानी जितना मास पहले था उतना ही मास अभी भी है। अगर हम सबके यहाँ पर रिएक्शन को पहले, सबसे पहले यहाँ पर यह है कि ऐसे सवाल में law of conservation of mass का सवाल जब भी बनाओगे तो वहां पर रिएक्शन को बैलेंस करना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। तो रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए देखिए, हाइड्रोकार्बन का हम जितना भी कंबशन करवाएंगे सबका बैलेंस करने का तरीका ट्रिक बतलाते हैं। सारे जो भी हाइड्रोकार्बन होंगे उसका कंबशन का रिएक्शन तुम ऐसे ही बैलेंस करोगे तो बिल्कुल सही होगा। कैसे? तो पहले आपको कार्बन को बैलेंस करना है। कार्बन को यहां पर बैलेंस करेंगे तो यहां पर क्या होगा, कार्बन हमारे पास एक है तो एक बैलेंस है। फिर सेकेंड में हाइड्रोजन को ही बैलेंस करना, ऑलमोस्ट है कि सेकेंड में हाइड्रोजन को ही बैलेंस करना, उल्टा पुल्टा नहीं करना, क्योंकि ये तो सिंपल है, खैर ये बन जाएगा और कोई कॉम्प्लेक्स होगा तो नहीं बनेगा फिर। तो हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए यहाँ चार हाइड्रोजन है तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ा। ऑक्सीजन यहाँ पर दो है, इधर ऑक्सीजन हमारे पास दो दो चार है, तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर दिए तो ऑक्सीजन भी क्या हो गया, बैलेंस हो गया, ठीक है। रिएक्शन ऑलमोस्ट बैलेंस हो चुका है। अब देखिए एक कार्बन का मास जो है वो होता है बारह ग्राम पर मोल, एक मोल की बात करें तो ऑक्सीजन का सोलह, हाइड्रोजन का एक, तीन ही एलिमेंट हमारे पास में है। तो मीथेन का अगर सबके हम एक मोल की बात करें तो टोटल अगर हम देखें यहाँ पर सबके मोलर मास को काउंट करके चले कितना हमारे पास रिएक्टेंट साइड में है, कितना प्रोडक्ट साइड में है, तो आपको दिखाते हैं हमारा law of conservation of mass बिल्कुल सही साबित हो रहा होगा। बारह प्लस चार कितना हो गया, सोलह ग्राम ये हो गया मीथेन। यहाँ आप देख लीजिए यहाँ पर कितना है, दो दो चार ऑक्सीजन है, तो सोलह चौके कितना हो गया, चौसठ ग्राम ऑक्सीजन है।
बारह प्लस ये देखिए सोलह दुने कितना हो गया बत्तीस, बारह प्लस बत्तीस कितना हो गया, बारह प्लस बत्तीस हो गया चौवालीस ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है, और सोलह प्लस दो अठारह, और अठारह टोटल मल्टीप्लाई कितना से करना है टू से, अठारह गुना दो कितना हो गया छत्तीस ग्राम हो गया। अरे ये तो आंसर ही मिल गया डायरेक्ट। सवाल में तो यही कह रहा था ना कि 16 ग्राम मीथेन को जलाना है, कितना ग्राम वाटर निकलेगा, स्पष्ट दिख रहा है 16 ग्राम मीथेन जला दिए, कितना ग्राम वाटर निकल गया, 36 ग्राम निकल गया। इसमें तो कोई कुछ करना ही नहीं पड़ा भाई, कुछ नहीं करना पड़ा। यहां पर हम लोग देख लिए कि रिएक्शन बैलेंस किए, बैलेंस करने के दौरान ही मालूम पड़ गया हम लोगों को कि अगर हमारे पास 16 ग्राम मीथेन है तो डेफिनेटली उसके कंबशन से कितना ग्राम वाटर आने वाला है, 36 ग्राम वाटर आने वाला है। अब इसमें थोड़ा सा लॉजिक क्या होता, अगर 16 के बदले कुछ और यहाँ पर कर देता, बोलता कि अगर हमारे पास 100 ग्राम मीथेन है तो बताओ कितना ऑक्सीजन चाहिए जलाने के लिए, कितना कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, कितना वाटर बनेगा, तो कुछ नहीं करते। अगर 100 ग्राम पर यहाँ पर रहता तो बचपन का रूल लगाते, रेशियो प्रोपोर्शन वाला रूल, कि 16 ग्राम हम लोग मीथेन लेते हैं तो 36 ग्राम वाटर बनता है, तो 100 ग्राम मीथेन लेंगे तो x ग्राम वाटर बनेगा, तो इसको ऐसे बनाएंगे सोलह बट्टे छत्तीस बराबर एक सौ बट्टे एक्स, यहां से निकल गया x बराबर सौ गुना छत्तीस बट्टे सोलह, ये चार चौके सोलह, चार नौ छत्तीस, ये पच्चीस हो गया, पच्चीस नमा हो गया दो सौ पच्चीस ग्राम वाटर यहाँ पर बनेगा। कितना आसान था जी भाई, यहाँ पर कुछ करना पड़ा। आपके एनसीईआरटी में बहुत कुछ एकदम इधर उधर किया हुआ है, बहुत सारा कैलकुलेशन सब करके रख दिया है, कुछ नहीं यहाँ पर करना है कि सबसे पहला स्टेप यही है, जब भी आपको इस टाइप का रिएक्शन, रिएक्शन या सवाल मिले कि इतने ग्राम का ये है, इसके कंबशन से या इसको इससे रिएक्शन करें तो कितना इसकी जरूरत पड़ेगी, उसके लिए दो बातें जरूरी है। आपको रिएक्शन पता होना चाहिए कि रिएक्शन कैसा होता है, इक्वेशन मालूम होना चाहिए। दूसरी बात, इक्वेशन को बैलेंस करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरी बात, आप जो है यहाँ पर सबका मोलर मास लिख दोगे, आप आराम से लिख दिया मोलर मास, और जैसे ही मोलर मास आपने लिख दिया फट से वहां पर तुरंत देख लेना कि किसके कंबशन से कितना, किसके रिएक्शन से कितना कौन चीज प्रोड्यूस हो रहा है, कितना का रिक्वायरमेंट है, कुछ भी पूछ सकता है सवाल। तो वो क्या सब रह सकता है, सवाल रह सकता है कि अगर हमारे पास मीथेन 100 ग्राम हो तो उसको जलाने के लिए कितना ग्राम ऑक्सीजन चाहिए, ये भी मांग सकता है। कितना बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड, ये भी मांग सकता है। कितना बनेगा वाटर, ये भी मांग सकता है। या ऐसे सवाल रहेगा कि अगर हमें वाटर चाहिए होगा 100 ग्राम तो वो कितने ग्राम मीथेन से जलने से बनेगा, तो यहाँ पर वो दे दिया रहेगा तो ये भी मांग सकता है। अरे कुछ भी मांगे, रेशियो प्रोपोर्शन का रूल लगाओगे फट से सवाल बनेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आंसर कितना हो गया बताओ, डायरेक्ट 36 ग्राम हो गया आंसर। अगर एनसीईआरटी के बनाए हुए सॉल्यूशन से ज्यादा इजी प्रोसेस में हम यहाँ बताए हैं तो वीडियो जरूर लाइक करोगे और चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करके जाओगे।